नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कमल सिंह और आप देख रहे हैं science discovery और fact teach चैनल, जहां हमेशा आपको मिलता है कुछ नया, कुछ रोचक और कुछ खास। दोस्तों, इसी कड़ी में मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं पक्षियों के ऊपर एक विशेष रिसर्च, जिसमें आप कुछ प्रश्नों के जवाब जानेंगे। तो दोस्तों, वीडियो के एंड तक जरूर बने रहें, वीडियो को Like कर दें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें। दोस्तों, मैं आपको क्वेश्चंस के बारे में बता देता हूँ। पहला क्वेश्चन जो हम जानेंगे वो ये होगा कि पक्षी अपना रास्ता क्यों नहीं भूलते और क्या चीज़ें हैं जो उसको मदद करती है अपना रास्ता याद रखने में। साथ ही हम जानने वाले हैं कि पक्षियों को करंट क्यों नहीं लगता और वो अपने शरीर पर बार बार चोंच क्यों मारते रहते हैं। इसके साथ ही हम ये भी जानेंगे कि पक्षी अंतरिक्ष में V शेप में क्यों उड़ते हैं। तो दोस्तों, चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
पक्षियों को कैसे पता चलता है कि कहाँ जाना है, किस रास्ते से जाना है? सबसे पहले तो हम बात करते हैं उन कबूतरों की जो सदियों तक न सिर्फ प्यार बल्कि राजनीति, कूटनीति और युद्ध में विश्वसनीय संदेशवाहक बने रहे हैं। Birds के उड़ने के तरीकों और आदतों का अध्ययन कर रहे साइंटिस्ट ने पाया कि कबूतरों को डायरेक्शन की पहचान अन्य birds की तुलना में ज्यादा अच्छे से होती है। लेकिन ये कबूतर अपने डायरेक्शन की पहचान कैसे करते हैं? दरअसल पिजन्स में रास्तों को समझने के लिए स्पेशल मैग्नेटो रिसेप्शन स्किल पाई जाती है। मैग्नेटो रिसेप्शन एक ऐसा सेंस होता है जिसके मदद से मैग्नेटिक फील्ड को डिटेक्ट करके डायरेक्शन या किसी लोकेशन की पहचान की जा सकती है। अधिकांश प्रजाति के birds में यह स्पेशल क्वालिटी पाई जाती है जिसके द्वारा birds को इस बात का अंदाजा हो जाता है कि वे पृथ्वी के किस मैग्नेटिक फील्ड में हैं। Birds का नेचुरल मैप उनकी प्रजाति पर भी डिपेंड करता है। जैसे समुद्री birds अपना रास्ता सूरज और तारों के हिसाब से तय करते हैं। कुछ प्रजाति के birds लैंडमार्क के साइट द्वारा रास्ते की पहचान करते हैं। माइग्रेशन के दौरान हजारों किलोमीटर दूर जाकर birds न केवल अपने निवास एरिया में और पुराने घोंसले में ही पहुंच जाते हैं, बल्कि ठीक उसी दिन लौट कर आ जाते हैं जिस दिन वो पिछले साल लौट कर आए थे। साइंस के लिए इससे भी ज्यादा चौंकाने वाली बात यह है कि प्रवास के दौरान अगर पक्षी प्रजनन करते हैं और किसी कारणवश उनकी डेथ हो जाती है तो भी उनके बच्चे अपने पेरेंट्स के पुराने निवास स्थान पर पहुंच जाते हैं। इन बच्चों को जो कभी अपने पेरेंट्स के निवास क्षेत्र में गए ही नहीं, उनको अपने पेरेंट्स के मूल निवास की जानकारी कैसे होती है? वास्तव में आज भी साइंस पक्षियों के रास्ते ढूंढने के तरीकों को सही से एक्सप्लेन नहीं कर सकी है। पेड़ की डाल पर सो रहा पक्षी नीचे क्यों नहीं गिरता? क्या आप हाथों के सहारे किसी चीज से लटक कर सो सकते हैं? बिल्कुल नहीं, क्योंकि जैसे जैसे आपकी नींद गहरी होती जाती है आपके आर्गन शिथिल होने लगते हैं, मतलब आराम की पोजीशन में आ जाते हैं। लेकिन पक्षियों में स्थिति इसके बिल्कुल उल्टी होती है। दरअसल जब birds पेड़ की डाल पर बैठते हैं तो उनके पंजों की विशेष मैकेनिज्म उन्हें डाल से बांध देती है। जैसे ही birds डाल पर बैठता है उसके शरीर के वेट की वजह से पंजों के स्नायु डाल को मजबूती से जकड़ लेता है। मतलब जैसे ही birds के पंजे के इस हिस्से पर दाब पड़ता है इनके पंजे तुरंत स्प्रिंग लगे हुए मैकेनिज्म की तरह इस प्रकार से मुड़ जाते हैं और फिर जब उन्हें उड़ना होता है तो ठीक उसी प्रकार से प्रयास करना पड़ता है जैसे हमें लटकने के लिए प्रयास करना पड़ता है। पक्षियों के पंजों की इस मैकेनिज्म पर उनके जागने या सोने से कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, क्योंकि डाल को पकड़ने के लिए उन्हें कोई विशेष प्रयास करने की जरूरत नहीं पड़ती। दाब की वजह से इनकी डाल से पकड़ खुद ही बनी रहती है। लेकिन पंजों की ऐसी मैकेनिज्म सभी birds में नहीं होती, जैसे कि शुतुरमुर्ग और बतख जमीन पर ही सोते हैं, ये कभी पेड़ की डाल पर बैठकर नहीं सो सकते। पक्षी we shape में क्यों उड़ते हैं? जब कोई birds अपने पंख फड़फड़ाते हैं तो उनके पंखों से भंवर या बवंडर जैसी वेब यानी लहरें निकलती रहती हैं। इनके पंखों के सिरे से निकलने वाली हवा ऊपर की ओर जाती है और उनके पंखों के जस्ट नीचे की हवा नीचे की ओर जाती है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। अब जब कोई दूसरी चिड़िया ऊपर उठती हुई हवा के फील्ड में आती है तो उसे उड़ने के लिए कम पावर की जरूरत पड़ती है। इस तरह से झुंड में उड़ती birds एक दूसरे से तालमेल बनाकर we shape में उड़ती हैं और अपनी एनर्जी बचाती हैं। birds पर की गई रिसर्च से यह बात सामने आई कि इस शेप में पीछे उड़ने वाली birds की हार्ट बीट सामने उड़ने वाले birds की तुलना में कम होती है। मतलब कि birds अपने झुंड में कमजोर सदस्य को पीछे कर देती हैं, जिससे कमजोर सदस्य को उड़ने में आसानी रहे। हजारों किलोमीटर ट्रेवल करने वाले प्रवासी पक्षियों को इस शेप में उड़ने में आसानी होती है। जब आगे वाले birds थक जाते हैं तो पीछे चले जाते हैं और पीछे वाले birds उनकी पोजीशन ले लेते हैं। लेकिन पक्षियों को यह सब कैसे समझ आती है कि सामने वाला पक्षी थक चुका है? वैसे तो इस बात को अभी तक साइंटिस्ट अच्छे से नहीं समझा सके हैं। सबसे आसान एक्सप्लेनेशन यह है कि पीछे वाले पक्षी अपने आगे उड़ने वाले पक्षी को उड़ते हुए देखते हैं और उनके पंख फड़फड़ाने की आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी के अनुसार अपने पंख फड़फड़ाते हैं। वे अपने पंखों में होने वाले सेंस से हवा के प्रवाह में होने वाले छोटे छोटे चेंजिंग को भी भांप लेते हैं, या फिर कोई और भी तरीका हो सकता है जिसके बारे में साइंस को अभी तक नहीं पता। पक्षी अपने पंखों में चोंच क्यों मारते हैं? आपने बहुत से birds को ऐसा करते हुए देखा होगा। birds ऐसा इसलिए करते हैं जिससे कि उनके पंख अपना काम ठीक से करते रहें। बहुत से birds की जहाँ से पूंछ निकलती है वहाँ प्रीन ग्लैंड होती है। इस ग्लैंड से ऑयली जैसी चीजें निकलती हैं। birds अपने चोंच की हेल्प से इस ऑयली चीज को अपने पंखों पर फैला देते हैं। ऐसा करने से उनके पंख पानी में गीले नहीं होते, क्योंकि पंखों के ऑयली होने से उस पर से पानी फिसल जाता है। पंखों की भीग जाने से पंख भारी हो जाते हैं, जिससे birds को उड़ने में कठिनाई होती है। अलग अलग birds में अपने एनवायरनमेंट के हिसाब से प्रीन ग्लैंड्स होते हैं। जिन पक्षियों की इस तरह के प्रोडक्शन की ज़्यादा जरूरत होती है उन पक्षियों में ग्लैंड्स ज़्यादा होते हैं। दूसरा रीजन यह है कि birds चोंच से अपने पंखों की सफाई करते हैं ताकि बैक्टीरिया और परजीवियों से छुटकारा पा सकें। पक्षियों को करंट क्यों नहीं लगता? करंट तभी फ्लो करता है जब सर्किट कंप्लीट हो। सर्किट कंप्लीट होने का मतलब यह है कि दो पॉइंट अलग अलग वोल्टेज पोटेंशियल पर हों, जिससे कि इलेक्ट्रिक का फ्लो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की तरफ हो सके। फॉर एग्जाम्पल, जब एक बल्ब को बैटरी के दो पॉइंट से जोड़ते हैं तो एक पॉइंट पर कुछ वोल्टेज होता है और दूसरे पर जीरो वोल्टेज होता है।
वोल्टेज डिफरेंस के कारण ये करंट फ्लो करते हैं और बल्ब जलने लगता है। अब देखते हैं कि पक्षियों के केस में क्या होता है। जब birds बिजली के तार पर बैठते हैं तो केवल उनके पैर ही तार को छू रहे होते हैं, उनका शरीर दूसरे वायर या फिर किसी अन्य मीडियम को नहीं छूता जिससे कि सर्किट कंप्लीट हो सके, और न ही धरती को छू रहा होता है, मतलब कि उनका सारा शरीर एक ही इलेक्ट्रिक पोटेंशियल पर होता है, जिसके कारण उनके शरीर से इलेक्ट्रिक फ्लो नहीं करता और उन्हें बिजली का झटका नहीं लगता। अब अगर वही पक्षी अपने एक पैर को एक तार पर तथा दूसरे पैर को दूसरे तार या जमीन पर रख दे तो तुरंत वोल्टेज में डिफरेंस पैदा हो जाएगा और इलेक्ट्रिक करंट एक तार यानी अधिक वोल्टेज से दूसरे तार या अर्थ यानी जीरो वोल्टेज की ओर बहना शुरू हो जाएगा और पक्षी करंट लगने की वजह से अपनी जान गंवा देगा।